गाइस वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना मत भूलना और सब्सक्राइब कर दिया तो घंटी बजाना मत भूलना ताकि मेरी नई वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहें यह देखो यह इस लड़की ने डस्टिंग की है यहां पर देस्टिंग की है और डस्टिंग करने के बाद आपने कप्रा का हुआ है तो हम तीवी देख रहे हैं तो हम फुरा काम नहीं करेंगे यह दुकर दस्टिंग कपरा यहां पर हमने वाश्बिक्सिंग एबास फैंक किया है थाओ इसको ताम पूरा ही थे चलो जोड़ी करो थाओ कॉंसी मुवी देख रही है कि ढूरा है कि अम बेंगी को अधियर तो मुझे तो यह थी तयारी दस्टिंग की बच्चों को मैं ट्रेंड करने की कोशिश कर रहे हूं कुछ help हो जाए एक्जाम बहुत हो गया चुटिय हो गया है तो मैं चाहते हूं कि बेटी भी कुछ help करना सीखे काम में तो देखते हैं वन वाई वन उन को भी टेन करेंगे तो अभी फिलहाल टाइटल है वीडियो का वह है किचिन क्लीनिंग की वीडियो है तो कहते हैं कि किच किचन को कैसे रखना है हमने कितना क्लीन होनी चाहिए किचन यह बहुत इंपॉर्टन है क्योंकि हम आरा पूरा दिन खासके लेडिस का पूरा दिन वहीं पे बीचता है तो किचन हाइजीन होनी बहुत होती है तब ही हमारी फिजिकल हेल्थ भी अच्छी रहेगी तो काफी स कि आपकी प्रेट में कैसे आया बट्की यह जुच्छान की प्लीन है कितनी सफाई से बनाया गया वह की चिछन के लागा है हुआ कि मेरी किचन क्लीन करती हों और कैसे उसको हाइजीन रखती हूँ आज मैं इस वीडियो में आपके साथ वही शेयर करूँ हु तो बिना तो सबसे पहले शेल्फ के उपर से जितना सामान पड़ा हुआ है उसको ठाना शुरू करूंगी तो सबसे पहले एक्स की जो ट्रेज हमने सुभा लेके आए हैं तो उनको मैं फ्रिज में रख रहे हूं और जो रिफिल करने वाली चीज़े हैं उनको रिफिल करके रखूंगी और पूरी शेल्फ जो है वो खाली कर दी जाएंगी ताकि सफाई करने में असानी रहे और सिंक के नेचे डोर के साथ मैंने हुक लगा के छुटा सा डस्ट मिन लगाया हुआ है किचिन के लिए और जब वो बाहर रखे हुए बिन में फैंक आती है तो सारी शल्फ खाली कर देने के बाद अब बारी आती है बर्तन साफ करने की जितने भी बर्तन है ब्रेकफास्ट के वो सारे पले में क्लीन कर लूँगी तो जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरा किचिन क्लीनर जो है वो अल्मोस्ट खतम हो चुका है तो सफाई शुरू करने से पहले हम क्लीनर बना लेते हैं तो एक जार में पहले मैं ले रही हूं एक बड़ा कप पानी का साथ ही इसमें डालेंगे इसमें बेकिंग सोडा तो देख रहे हैं आप रेक्षिन हो रहा है तो यह डिसिंफेक्टिक क्लीनर बन जाता है और साथ ही कोई भी एसेंशल ऑल डाल सकते हैं मैं यहां पर डाल रही हूं तुलसी का तेल और कोई भी टिश वाशर यूज़ करेंगे बस इसको मिक्स करेंगे तो आपका क्लीनर त्यार है इसको किसी भी स्प्रे बोटल में भर दें और यह हर तरह की चिकनाई को क्लीन कर देता है आपको कोई भी मेहनत में शक्कत करने की ज़रूरत नहीं है किसी भी जिद्दी में अलकोई असानी से निकाल सकता है तो अब इसी के साथ मैं आप सिंक साफ करूंगी किचन की और साथ ही सारी किचन इसी से क्लीन करूंगी गैस टोप को साफ करने के लिए पहले क्लीनर इसके उपर स्प्रे कर देंगे थोड़ी देर इसको ऐसे रहने देंगे तब तक हम बाकी की सफाई कर लेते हैं तो ये डेली किचन की क्लीनिंग की रूटीन है डीप क्लीनिंग जो है वो मैं हट पंदा दिन में एक बार करती हूँ संडेज बगरा को साथ में फैमली मेंबर की हेलप लेके सारे कैबिनेट्स बगरा क्लीन कर देती हूँ एक बार और सारे सफाई डन होने के बाद गरम पानी में डिश्वाशर डालके सारे स्क्रब्स इसमें डाल देती हूँ मैं और इस तरह से सिंक के पास एक बॉक्स रखती हूँ कोई भी वेस्ट बॉक्स होता है जो बिस्किट्स बगरा कर नमकीन बगरा कर उसमें रखती हूँ अपना ये हैंड वाश डिश्वाशर और साथी स्प्रे तो इस दिखती है मेरी किचन सफाई होने के बाद तो 20-25 मिनट में ये सारी सफाई डन हो जाती है को जादा टाइम नहीं लगता एक एक बार देनर के बाद आपको वीडियो अच्छी लगी होगी थैंक्स पर वाचिंग